हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK/GS से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है आपका, total how many district in Telangana. देखिए ऑप्शंस में यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है तो कोई नहीं, यहाँ पे मैंने लिख दिया है चार ऑप्शन। तो बताइए तेलंगाना में टोटल कितने ज़िले हैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी थ्री या फिर थर्टी फोर। तो देखिए अगर बात करें कि तेलंगाना में टोटल कितने ज़िले हैं तो आपको याद रखना है कि तेलंगाना में टोटल थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, who has inaugurated the twelfth general assembly of the Asian Buddhist Conference for Peace in New Delhi. बताइए न्यू दिल्ली में Asian Buddhist Conference for Peace का ट्वेल्थ जनरल असेंबली का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया, बताइए। अमित शाह, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह या फिर जगदीप धनखड़। पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। देखिए इसके उद्घाटन जो है ये की गई किसके द्वारा, हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़। अगला क्वेश्चन है, who gave the slogan Satyameva Jayate. बताइए सत्यमेव जयते का नारा किनके द्वारा दिया गया, भगत सिंह, मदन मोहन मालवीय, सुभाष चंद्र बोस या फिर बाल गंगाधर तिलक। सत्यमेव जयते का स्लोगन दिया गया है भाई option number B Madan Mohan Malviya के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, which country host G twenty in the year two thousand twenty four. अभी जो साल दो हज़ार चौबीस आ गया है तो आपको बताना है कि दो हज़ार चौबीस में जो जी ट्वेंटी होने वाला है तो इसको कौन सी कंट्री होस्ट करेगी। दो हज़ार तेईस में हमारे इंडिया ने होस्ट किया है ना, और दो हज़ार बाईस भी इम्पॉर्टेंट है तो ये भी आपको याद रखना है। दो हज़ार बाईस किसके द्वारा किया गया, इंडोनेशिया, ठीक है, इंडो लिख रहा हूँ मैं, और दो हज़ार तेईस इंडिया। और अगर बात करें कि भाई दो हज़ार चौबीस में कौन सी कंट्री होस्ट करेगी इसको, तो ब्राज़ील, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, which state UT has got GI tag for Rajouri Chikri wood craft. बताइए कौन से स्टेट या फिर यूटी को जीआई टैग मिला है for the Rajouri Chikri wood craft, Telangana, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh या Jammu Kashmir. Rajouri Chikri wood craft, option number D, Jammu and Kashmir. अगला क्वेश्चन है, which state has got GI tag for matti banana. बताइए कौन से स्टेट के मट्टी बनाना को जीआई टैग मिला है, जिसको बेबी बनाना के नाम से भी जाना जाता है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश।
ये भैया आपके कौन से स्टेट का है? ये है आपका ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु, है ना, मट्टी बनाना। चलिए अगला क्वेश्चन है, when was world elephant day celebrated? बताइए वर्ल्ड एलिफेंट डे जो है ये कब मनाया जाता है? और एक क्वेश्चन इससे बनता है कि भाई प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है ये आपका कब लॉन्च हुआ था, कौन से साल लॉन्च हुआ था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपका कब लॉन्च हुआ था? इन द ईयर 1992। और अगर बात करें कि भाई वर्ल्ड एलिफेंट डे मनाया कब जाता है, तो ये आपका मनाया जाता है twelfth of August, option number C. और अगर बात करें कि इंडिया के कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा आपके टा-, अ, एलिफेंट्स पाए जाते हैं, तो एलिफेंट्स पाए जाते हैं कर्नाटका, ठीक है। और अगर टाइगर्स की बात करें तो टाइगर्स पाए जाते हैं आपके एमपी में, मध्य प्रदेश में, ठीक है। N Indrasena Reddy is the governor of which state? बताइए एन इंद्रसेना रेड्डी जो हैं ये कौन से राज्य के गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं? असम, त्रिपुरा, तेलंगाना या फिर Andhra Pradesh? N Indrasena Reddy is the governor of option number B Tripura. Next question है, which state is hosting the Khelo India Youth Games 2024? बताइए कौन सा स्टेट जो है होस्ट कर रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024? ये आपका 19 जनवरी से लेके 31 जनवरी तक हो रहा है, ठीक है। और अगर बात करें कि इसको कौन से स्टेट होस्ट कर रही है, तो इसको होस्ट कर रहा है आपका तमिलनाडु, है ना। पहला साउथ इंडियन स्टेट है जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स को होस्ट कर रहा है, Tamil Nadu. Melghat tiger reserve is located in which state? बताइए मेलघाट टाइगर रिजर्व जो है ये आपका कौन सा राज्य में है? मेलघाट टाइगर रिजर्व भाई महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन है, Suresh Babu Mane is related to which gharana? बताइए सुरेश बाबू माने इनका संबंध कौन से घराना से है? ग्वालियर, आगरा, किराना या फिर मेवाती? सुरेश बाबू माने ये आपके कौन से घराना से रिलेटेड है? बताइए ये आपके रिलेटेड है किराना घराना से, ठीक है। Ustad Asad Ali Khan is related to which musical instrument? बताइए उस्ताद असद अली खान का संबंध कौन सी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से है? फ्लूट, सितार, सहनाई या फिर Rudra Veena? Ustad Asad Ali Khan is related to option number D Rudra Veena. Who is the publisher of the book Modi in rising a green future? बताइए Modi in rising a green future के पुस्तक के प्रकाशक कौन हैं? ऑप्शंस हैं Harper Collins publisher, Penguin Random House, Pentagon Press या फिर साइमन एंड क्लस्टर प्रेस। देखिए Modi in rising a green future book के ऑथर की बात करें तो ये हैं आपके भूपेंद्र यादव। यहाँ थोड़ा स्पेस नहीं है, भूपेंद्र यादव, ठीक है। चलिए, भूपेंद्र यादव जो हैं इसके ऑथर हैं। और अगर बात करें कि इस पुस्तक के प्रकाशक कौन है, तो इसके प्रकाशक हैं Pentagon Press, option number C. और भाई अगर आपने बुक्स एंड ऑथर्स वाली वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हो, ठीक है। अभी मैंने कल ही अपलोड किया है उसको। Which cricketer received the Arjun Award 2023 for the outstanding performance in the ODI World Cup 2023? ODI World Cup 2023 में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए कौन से क्रिकेटर को अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? विराट कोहली, रोहित शर्मा, मोहम्मद शमी या फिर जसप्रीत बुमराह। तो भैया किसको सम्मानित किया गया है? मोहम्मद शमी, आपको पता ही होगा अगर आप थोड़ा बहुत क्रिकेट देखते हो तो। Where is Hirpora wildlife sanctuary located? बताइए हीरपोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपके कहाँ है? मेघालय, छत्तीसगढ़, एमपी या फिर जम्मू एंड कश्मीर। हीरपोरा ये आपका जम्मू एंड कश्मीर में है। अगला क्वेश्चन है, project Kusha is related to, बताइए प्रोजेक्ट कुशा जो है इसका संबंध किससे है? इसरो, डीआरडीओ, एनएचएआई या फिर नाबार्ड। प्रोजेक्ट कुशा ये रिलेटेड है आपका भाई option number B, defence research and development organisation DRDO से। In which country CBSE is going to open administrative office? बताइए सीबीएसई जो है अपना एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस जो है ये कौन से देश में ओपन करने वाला है? यूएई, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया या फिर साउथ कोरिया। ये कहाँ? यूनाइटेड अरब इमिरेट्स, यूएई में। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book Kargil एक यात्री की जुबानी? कारगिल एक यात्री की जुबानी बुक के ऑथर ऋषि राज। अगला क्वेश्चन है, when did the battle of Talikota take place? Talikota का युद्ध जो है ये कब हुआ, किस वर्ष हुआ? 1565, option number C. Last question, which city is known as city of skyscrapers? बताइए सिटी ऑफ स्काई स्क्रैपर्स कौन से शहर को कहते हैं? सिंगापुर, न्यूयॉर्क, मनीला या फिर San Francisco. City of skyscrapers is known as option number B, New York. Okay, I hope video आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।